Hello friends, welcome to my channel Priyanka ki high thinking में आप सभी का मोस्ट वेलकम. आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और हमेशा ठीक रहेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप सभी के लिए एक ऐसी मिठाई लेकर आई हूँ जो आप किसी भी व्रत में बनाकर खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, चलिए मिठाई बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने छः सात बॉयल्ड आलू लिया है जो मैंने छील कर पहले से रख लिया है। अब इसको मैं एक ग्रेटर लूँगी, उससे ग्रेट कर लूँगी। सारे आलूओं को इसी तरह ग्रेट कर लेंगे। यहाँ मैंने गैस के ऊपर एक पैन रखा है, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे और घी को गर्म कर लेंगे। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। जब घी गर्म हो जाए तो उसमें ग्रेट किया हुआ आलू डालेंगे और अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम हाफ कप दूध डालेंगे। दूध डालने के बाद थोड़ा मिक्स करेंगे। उसके बाद हाफ कप इसमें हम Sugar Powder डालेंगे। Sugar Powder डालने के बाद अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। पाँच मिनट हो गया, अब इसमें हम वन टीस्पून इलायची पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट हो गया, अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और एक थाली लेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालकर ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद ये अपना स्वीट्स वाला बैटर डालेंगे और स्पैचुला से स्प्रेड कर लेंगे। अब इसको हम एक घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रेस्ट होने के लिए रखेंगे। एक घंटे के बाद चेक करेंगे, हमारा आलू वाली मिठाई बन के रेडी हो गई है। अब इसे, इसके ऊपर हम सिल्वर वर्क लगाएंगे और नाइफ से कट करके सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी आपको? अगर अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को Like, Share एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और जो साइड में बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ।